देखिए क्वेश्चन क्या है, क्या कह रहा है, 23 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 41 to power n minus 14 to power n is divisible by 27। वही तरीका वही है आपका घिसा पिटा। Step 1 for n is equal to 1, तो यहाँ से पी वन क्या निकलेगा, 41 to power n minus 14 to power, sorry n को 1 लिखेंगे तो 41 टू पावर 1, 14 पावर 1, यानी 41 माइनस 14 को माइनस करोगे 27 आएगा। अब माइनस करके नहीं दिखा रहे हैं हम, तो is divisible by 27, divisible by 27। So इसका होता है ये n is equal to 1 के लिए सही है। स्टेप 2 में क्या करेंगे कि let it is divisible, divisible by 27 for n is equal to k। तो ये क्या हो जाएगा, ये पी के हो जाएगा और ये हो जाएगा 41 to power k minus 14 to power k। जब ये 27 से डिविजिबल होगा तो 27 लैम्डा लिखेंगे, ठीक है भाई, 27 इंटू समथिंग आएगा ना, वो समथिंग वो लैम्डा है। और स्टेप 3 क्या होगा, for n is equal to k plus 1, इसको इस वाली क्वेश्चन को इस्तेमाल करेंगे और ये रिजल्ट हमको लाना है। देखिए क्या होगा, p k plus one is equal to 41 to power k plus one minus 14 to power k plus one. यहाँ पर थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, ये रिजल्ट आना है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देखो इसको थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं। तो ये क्या लिखा है, 41 to power k into 41 minus 14 to power k into 14। आप ध्यान दीजिए, इसके पहले वाला एक क्वेश्चन था जिसमें एक्स पावर टू के वाला क्वेश्चन था, तो इसमें कुछ प्लस माइनस करना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, इसमें क्या किया, 41 into 14 to power k plus कर दिया और 41 into 14 to power k minus कर दिया। उल्टा कर सकते हो आप, 14 into 41 to power k plus करके माइनस कर सकते हो, केवल थोड़ा कैलकुलेट करने के लिए। अब हमको लाना क्या है, 41 to power k minus 14 to power k चाहिए, 41 to power k minus 14 to power k चाहिए। इसका मतलब मैं इसको और इसको एक साथ लिखूंगा, नहीं, देखिए इसको इसको एक साथ लिख करके वैल्यू आ रही नहीं आ रही है, इसको इसको एक साथ लिखे कॉमन क्या दिख रहा है आपको, 41 कॉमन दिख रहा है ना, यहाँ क्या बचेगा, 41 to power k minus 14 to power k। और इसमें क्या कॉमन दिख रहा है, अ, 14 टू, एक मिनट देखो 14 टू पावर के, ये तो सेम चीज लिखी है ना, तो 41 माइनस, भाई इसको अगर आप मन में एक्स मान लीजिए, अगर ये मन में एक्स मान लीजिए तो 41x माइनस 14x लिखा हुआ है, तो माइनस 27 इंटू 14 टू पावर के हो जाएगा ना। सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, सेम सेम टर्म लिखे ना, लाइक टर्म्स है। और ये क्या है, ये आप बता चुके हो 27 लैम्डा और माइनस 27 इंटू 14 टू पावर के। आपने यहाँ क्या किया है, इक्वेशन 1 को यूज कर दिया, यूजिंग इक्वेशन 1। यहाँ से क्या कॉमन दिख रहा है, 27, तो 41 lambda minus 14 to power k is also divisible, divisible by 27, so it is divisible by 27 for all the values of n। ठीक है, समझ में आ रही बाबू बात।